हम प्रार्थना कैसे करें? प्रभु यीशु मसीह के चेले भी प्रभु यीशु मसीह के पास आकर कहने लगे कि तू हमें प्रार्थना करना सिखा। तो प्रभु यीशु मसीह ने अपने चेलों को प्रार्थना करना सिखाया। आज ऐसे ही बहुत सारे भाई बहनों के हृदय में ये बात उमड़ता है कि हमें प्रार्थना किस रीति से करना चाहिए कि परमेश्वर हमारी प्रार्थनाओं को सुन ले। तो ऐसा नहीं है कि परमेश्वर हमारी प्रार्थनाओं को नहीं सुनता। परमेश्वर महान है, वो तो हमारे मन की बातों को जानता है, तो फिर हमारी प्रार्थना को क्यों नहीं सुनेगा? फ़र्क इतना है कि कभी परमेश्वर जल्दी जवाब देता है और कभी परमेश्वर थोड़ा लेट में जवाब देता है, देरी में जवाब देता है। हम कभी ये ना सोचें कि मेरी प्रार्थना परमेश्वर नहीं सुन रहा है। नहीं, परमेश्वर हमारी हर एक प्रार्थनाओं को सुनता है और हमारी हर एक प्रार्थनाओं का उत्तर भी देता है। प्रार्थना का मतलब ये नहीं कि हम रट्टू तोता की तरह कुछ आयतों को रट लें और उन्हीं को हम कहते रहें, नहीं। प्रार्थना का अर्थ है कि परमेश्वर से बातचीत, परमेश्वर के सामने हम सुखों को रखें, अपने दुखों को रखें, अपने हालात को हम परमेश्वर के सामने रखें। हम परमेश्वर के पवित्र नाम को धन्यवाद करें कि वो हमें हर एक पल संभाल के रखता है। बहुत सारी ऐसी बातें जो हमारे जीवन में चल रही होती है, उन सब बातों को हम परमेश्वर के सामने रख कर परमेश्वर से प्रार्थना कर सकते हैं। परमेश्वर से हम अपने सुख दुख की बातों को कर सकते हैं। हमारे आनंद की बातों को हम परमेश्वर से कर सकते हैं। परमेश्वर कभी भी हमारी प्रार्थनाओं को अनदेखा नहीं करता। बस हम अपनी प्रार्थना पर विश्वास रखें कि परमेश्वर हमारी प्रार्थनाओं को सुन रहा है और परमेश्वर हमारी प्रार्थनाओं का ज़रूर उत्तर देने वाला है। हमारा परमेश्वर महान है कि जब भी हम परमेश्वर से प्रार्थना करते हैं तो ना रुपया लगता है, ना पैसा लगता है, ना सोना चांदी लगता है, बस एक सच्चा हृदय लगता है। हम कभी भी परमेश्वर से प्रार्थना करें तो सच्चे हृदय से प्रार्थना करें। हम अपना विषय शुरू करेंगे मत्ती रचित सुसमाचार छः अध्याय और सात पद से। प्रभु यीशु मसीह जब अपने चेलों को प्रार्थना करना सिखा रहा था तो प्रभु यीशु मसीह कहता है कि प्रार्थना करते समय अन्य जातियों के समान बकबक न करो, क्योंकि वे समझते हैं कि उनके बहुत बोलने से उनकी सुनी जाएगी। यहाँ पर प्रभु यीशु मसीह अपने चेलों को कहता है कि जब भी तुम प्रार्थना करो तो अन्य जातियों के समान बकबक मत करो, अर्थात जोर जोर से मत चिल्लाओ, बड़े शांति प्रिय से परमेश्वर से बातचीत करो, परमेश्वर से प्रार्थना करो, परमेश्वर से अपने दुख सुख की बातों को हृदय से खोल कर कहो। ये प्रभु यीशु मसीह अपने चेलों को बता रहा था, क्योंकि हमारा परमेश्वर तो शांति का परमेश्वर है। ऐसा तो नहीं कि हम जोर से चिल्लाएंगे तो हमारी आवाज़ स्वर्ग तक जाएगी, नहीं।
जब हम सच्चे हृदय से परमेश्वर से प्रार्थना करते हैं, बड़े शांति प्रिय से, क्योंकि हमारा परमेश्वर शांति का परमेश्वर है, हमारा प्रभु यीशु मसीह शांति का राजकुमार है, तो जब हम शांति प्रिय से होकर प्रार्थना करते हैं तो हमारी प्रार्थनाओं को परमेश्वर सुनता है, बड़े ध्यान से सुनता है। इसलिए हम बड़े शांति के साथ हम प्रार्थना करें। जिस प्रकार से अन्य जाति लोग जो सच्चे परमेश्वर को नहीं जानते, जो हमारे सर्वशक्तिमान परमेश्वर को नहीं जानते, जो हमारे प्रभु यीशु मसीह को नहीं जानते, वे लोग बहुत चिल्ला चिल्ला कर प्रार्थना करते हैं और हो हल्ला करके प्रार्थना करते हैं, बड़बड़ा के प्रार्थना करते हैं। वैसे हमें प्रार्थना नहीं करना है। हमें बड़े नम्रता के साथ, बड़े ही दीनता के साथ, बड़े ही शालीनता के साथ, संयमता के साथ हम अपने परमेश्वर से प्रार्थना करें। महान परमेश्वर बड़े शांति से हमारी प्रार्थनाओं को सुनता है और वो हमारी प्रार्थनाओं को उत्तर देता है। इसलिए हम कभी भी प्रार्थना करते हैं तो संयमता के साथ, शांति के साथ प्रार्थना करें। हम चिल्ला चिल्ला कर या बकबका कर प्रार्थना ना करें। ये प्रभु यीशु मसीह अपने चेलों को बता रहा है। फिर आगे हम पढ़ते हैं, इसलिए तुम उनके समान न बनो, क्योंकि तुम्हारा पिता तुम्हारे मांगने से पहले ही जानता है कि तुम्हारी क्या-क्या आवश्यकताएं हैं। प्रभु यीशु मसीह कहता है कि तुम अन्य जातियों के समान चिल्लाकर या बकबकाकर प्रार्थना मत करो, क्योंकि तुम्हारा स्वर्गीय पिता जानता है कि तुम्हारी क्या-क्या आवश्यकताएं हैं। हाँ, हमारे महान परमेश्वर को पता है, हमारे जीवन की तमाम घटी कमी के बारे में पता है, हमारी तमाम समस्याओं के बारे में हमारा परमेश्वर जानता है, हमारे हर एक हालात के बारे में हमारा परमेश्वर जानता है। इसलिए हम हृदय से सच्ची शांति के साथ प्रार्थना करें। हम कभी भी चिल्लाकर या हो हल्ला करके प्रार्थना ना करें, क्योंकि ये स्वयं प्रभु यीशु मसीह ने कहा है, ये मैंने नहीं कहा है। यिर्मयाह से परमेश्वर कहता है कि तू मुझसे प्रार्थना कर और मुझसे मांग, और मैं तेरी सुनकर तुझे बड़ी-बड़ी और ऐसी कठिन बातें बताऊंगा जिन्हें तू अभी नहीं जानता। तो हम भी परमेश्वर से सच्चे हृदय से प्रार्थना करें। कई लोग ऐसा समझते हैं कि मैं नहा धोकर ही परमेश्वर से प्रार्थना करूंगा। कई लोग ऐसा सोचते हैं कि मैं बड़े साफ सुथरा होकर परमेश्वर से प्रार्थना करूंगा, लेकिन नहीं। हम जब भी परमेश्वर से प्रार्थना करते हैं तो शुद्ध हृदय और शुद्ध मन से परमेश्वर से प्रार्थना करें। हो सकता है कि हम नहाए धोए ना हो तो अभी हम परमेश्वर से प्रार्थना कर सकते हैं। हो सकता है कि हम बाहर काम से आए हों और हम पसीने पसीने हों या, या फिर जो हमारे कपड़े हों ख़राब हो चुके हैं, तो ऐसा नहीं कि हम एकदम से सफाई होकर परमेश्वर से प्रार्थना करें। नहीं, हम कभी भी किसी समय किसी वक्त परमेश्वर से घुटनों में आकर प्रार्थना कर सकते हैं। अब ये भी ज़रूरी नहीं है कि हम घुटनों में आकर ही प्रार्थना करें। हम बैठे बैठे भी शुद्ध हृदय और शुद्ध मन से परमेश्वर से प्रार्थना कर सकते हैं। चाहे हम नहाए हैं तो भी ठीक और नहीं नहाए हैं तो भी ठीक है। हमारा हृदय साफ होना चाहिए, हमारा मन साफ होना चाहिए। हम बिस्तर में लेटकर भी परमेश्वर से प्रार्थना कर सकते हैं। मैं जब भी सोकर उठता हूँ तो पहले लेटे लेटे ही सर्वशक्तिमान परमेश्वर को धन्यवाद करता हूँ नए दिन के लिए कि परमेश्वर ने एक बार फिर से नया दिन हमारे जीवन में दिया। फिर मैं उठकर ब्रश वगैरह करके नहाना रहता है तो नहा लेता हूँ, अगर हाथ पैर धोना रहता है तो हाथ पैर धो लेता हूँ और फिर आकर मैं घुटना टेक के परमेश्वर से प्रार्थना करता हूँ। तो ऐसा कुछ भी नहीं है कि हम घुटनों में आकर ही प्रार्थना करें या फिर उपवास रहकर ही प्रार्थना करें, नहीं। हम जब काम पर जाते हैं तो हम चलते चलते भी परमेश्वर से शुद्ध हृदय से प्रार्थना कर सकते हैं, क्योंकि मनुष्य तो बाहर का रूप देखता है परंतु परमेश्वर की दृष्टि हमारे मन पर बनी रहती है। इसलिए हम जब भी प्रार्थना करते हैं तो जैसे हालात में हों, हम जैसे भी अवस्था में हों, हम शुद्ध मन और शुद्ध हृदय से परमेश्वर से प्रार्थना कर सकते हैं। फिर आगे नौ पद में लिखा है, अतः तुम इस रीति से प्रार्थना किया करो, हे हमारे पिता, तू जो स्वर्ग में है, तेरा नाम पवित्र माना जाए। तो वहाँ पर प्रभु यीशु मसीह के चेले कहीं ना कहीं अविश्वास की दशा में थे, इसलिए प्रभु यीशु मसीह ने ऐसा कहा कि हे हमारे पिता, तू जो स्वर्ग में है, तेरा नाम पवित्र माना जाए। लेकिन मैं परमेश्वर से कहता हूँ कि परमेश्वर तेरा नाम पवित्र है, मैं माना जाए नहीं कहता हूँ, क्योंकि माना जाए का अर्थ है कहीं ना कहीं हमारे बोलने में एक अविश्वासीपन है या एक अविश्वास की दशा है। इसलिए मैं जब भी परमेश्वर से प्रार्थना करता हूँ तो मैं परमेश्वर से कहता हूँ कि हे सर्वशक्तिमान परमेश्वर, तेरा नाम पवित्र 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 है और युगानुयुग पवित्र है। जैसा कि यशायाह कहता है कि सेनाओं का यहोवा पवित्र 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 है और उसकी तेज से सारी पृथ्वी भरपूर है। तो हम जो पूर्ण विश्वासी हैं, पूर्ण मसीही हैं, हमको हमारे परमेश्वर पर पूर्ण भरोसा है, तो हम यही कहें कि हे हमारे सर्वशक्तिमान पिता, आपका नाम सदा और युगानुयुग पवित्र है। फिर प्रभु यीशु मसीह ने यह कहा है, तेरा राज्य आए, तेरी इच्छा जैसे स्वर्ग में पूरी होती है वैसे पृथ्वी पर भी हो। आज भी कई लोग इस बात को रटते रहते हैं कि तेरा राज्य आए, तेरी इच्छा जैसे स्वर्ग में पूरी होती है वैसे इस पृथ्वी पर भी हो।
लेकिन मैं आपको बता देना चाहता हूँ, कलीसिया प्रभु यीशु मसीह का स्वर्गीय राज्य है। और हम अभी भी कहते हैं कि तेरा राज्य आए, तेरा राज्य आए। तो प्रभु यीशु मसीह इस संसार में क्या लेकर आया था? स्वर्गीय राज्य को लेकर आया था। जैसा कि हम मत्ती रचित सुसमाचार और उसका चार अध्याय और सत्रह पद में पढ़ते हैं तो यहाँ पर यीशु ने कहा है, उस समय से यीशु ने प्रचार करना और यह कहना आरंभ किया, मन फिराओ, क्योंकि स्वर्ग का राज्य निकट आया है। तो कलीसिया ही यीशु का स्वर्गीय राज्य है, वो आ चुका है। कलीसिया को हम धर्म का राज्य भी कहते हैं, स्वर्गीय राज्य भी कहते हैं, और आज भी हम यही प्रार्थना कर रहे हैं कि तेरा राज्य आए, तेरा राज्य आए। नहीं, राज्य तो आ चुका है और इस राज्य का गठन, इस स्वर्गीय राज्य का गठन प्रभु यीशु मसीह ने किया है। प्रभु यीशु मसीह ने पतरस से कहा था कि मैं तुझे स्वर्ग राज्य की कुंजियाँ दूँगा और जो तू पृथ्वी पर बांधेगा वह स्वर्ग में बंधेगा और जो कुछ तू पृथ्वी पर खोलेगा वह स्वर्ग में खुलेगा। और पेंतेकुस्त पर्व के दिन इस स्वर्गीय राज्य का गठन हुआ, जब तीन हजार लोगों ने एक साथ प्रभु यीशु मसीह के नाम में बपतिस्मा लिया। जैसा कि हम कुलुस्सियों एक अध्याय तेरह पद में भी पढ़ते हैं कि परमेश्वर ने हमें अंधकार से छुड़ाकर अपने प्रिय पुत्र के राज्य में प्रवेश कराया, अर्थात यीशु के राज्य में प्रवेश कराया। और यीशु का राज्य स्वर्गीय राज्य है, न कि संसार का राज्य है। और आज भी यदि हम ऐसा कहते हैं कि तेरा राज्य आए, नहीं, प्रभु यीशु मसीह का राज्य तो आ चुका है और कलीसिया ही प्रभु यीशु मसीह का राज्य है। जैसा कि हम यूहन्ना रचित सुसमाचार अठारह अध्याय छत्तीस पद में भी पढ़ते हैं तो वहाँ पर प्रभु यीशु मसीह कहता है, यीशु ने उत्तर दिया, मेरा राज्य इस संसार का नहीं। यदि मेरा राज्य इस संसार का होता तो मेरे सेवक लड़ते कि मैं यहूदियों के हाथ सौंपा न जाता, परंतु मेरा राज्य यहाँ का नहीं है। तो देखिए, प्रभु यीशु मसीह का राज्य स्वर्गीय राज्य है, प्रेम का राज्य है। प्रभु यीशु मसीह के राज्य में कोई लड़ाई झगड़ा नहीं है। प्रभु यीशु मसीह के राज्य में कोई बैर नहीं है, कोई नफरत नहीं है, केवल प्रेम ही प्रेम है। जिसने प्रेम को समझ लिया उसने परमेश्वर को समझ लिया। और हम अभी भी कहते हैं कि तेरा राज्य आए। यदि हमने यीशु पर विश्वास करके संपूर्ण मन से प्रभु यीशु मसीह की आज्ञाओं का पालन करके हमने यीशु को यदि अपना उद्धारकर्ता स्वीकार किया है तो हम यीशु के राज्य में शामिल हो चुके हैं।
और फिर हम कहते हैं कि तेरी इच्छा जैसे स्वर्ग में पूरी होती है, वैसे पृथ्वी पर भी हो। हम बड़े आसानी से कह तो देते हैं कि हे पिता, जैसे तेरी इच्छा स्वर्ग में पूरी होती है, वैसे इस पृथ्वी पर भी हो। कहना कितना आसान है, लेकिन वास्तविक में इसका अर्थ बहुत बड़ा है। स्वर्ग में कोई लड़ाई झगड़ा नहीं होता, स्वर्ग में सब प्रेम से रहते हैं। यहाँ हम किसी को लड़ाई झगड़ा कर रहे हैं, यदि कोई हमें गाली दे रहा है तो हम भी गाली दे रहे हैं, हम किसी से नफरत कर रहे हैं, हम यहाँ शराब पी रहे हैं और हम कहते हैं कि तेरी इच्छा जैसे स्वर्ग में पूरी होती है वैसे इस पृथ्वी पर भी हो। वास्तविक में हम अपने हृदय को जांचें, क्या परमेश्वर हमारे कामों से खुश है? क्या स्वर्ग में कोई शराब पीता है? क्या स्वर्ग में कोई नफरत है? क्या स्वर्ग में कोई किसी से बैर रखता है? नहीं, स्वर्ग में सब एक मन है, स्वर्ग में सब परमेश्वर की आज्ञाओं का पालन करते हैं। क्या हम यहाँ पर रहकर परमेश्वर की आज्ञाओं का पालन कर रहे हैं? यदि हम इस पृथ्वी पर रहकर परमेश्वर की आज्ञाओं का पालन कर रहे हैं सच्चाई से, तो बिल्कुल हम स्वर्गीय पिता की इच्छा पर चल रहे हैं। परंतु यदि हम यहाँ पर रहकर लड़ाई झगड़ा कर रहे हैं, गालियाँ दे रहे हैं, किसी से नफरत कर रहे हैं, कलीसिया में एक साथ बैठते तो ज़रूर हैं, परंतु हमारे मन एक नहीं होते, सबके अलग-अलग विचार होते हैं, सबके अलग-अलग मन होते हैं। कोई ज़रूरी नहीं कि चार लोग एक जगह बैठे हैं तो चारों का मन एक हो, सबके अलग-अलग मन होते हैं। यदि चारों का मन प्रभु में एक है, एक विचार है, एक सलाह है, तो ये अच्छी बात है, ये स्वर्गीय पिता की इच्छा है। परंतु यदि हम आपस में एक जगह बैठे तो हैं चार लोग, लेकिन हमारे विचार मेल नहीं खाते, हमारे अलग-अलग मन हैं, अलग-अलग विचार हैं, और हम कहते हैं कि हे पिता, तेरी इच्छा जैसे स्वर्ग में पूरी होती है वैसे इस पृथ्वी पर भी हो, तो, तो फिर हम सिर्फ होठों से आदर करने वाले लोग हैं, हृदय से परमेश्वर के नाम का आदर करने वाले लोग नहीं हैं। हम कहते हैं कि हे पिता, तेरी इच्छा जैसे स्वर्ग में पूरी होती है वैसे इस पृथ्वी पर भी हो। हम संडे को चर्च अटेंड नहीं करते, हम प्रभु यीशु मसीह के लोगों की संगति नहीं करते, हम कलीसिया नहीं जाते, और हम कहते हैं कि पिता, तेरी इच्छा जैसे स्वर्ग में पूरी होती है वैसे इस पृथ्वी पर भी हो। तो हम शायद होंठ से आदर करने वाले लोग हैं, हृदय से आदर करने वाले लोग नहीं हैं। तो यदि हम कहते हैं कि हे पिता, तेरी इच्छा जैसे स्वर्ग में पूरी होती है वैसे इस पृथ्वी पर भी हो, तो बिल्कुल हमें इस पृथ्वी पर रहकर स्वर्गीय पिता की इच्छा पर चलना है। कोई यदि हमारी एक गाल पर थप्पड़ मारे तो हम बिल्कुल दूसरा फेर दें, हम गाली मत दें। कोई हमें सता रहा है तो भी हम उसके लिए परमेश्वर से आशीष ही मांगें। यदि कोई हमसे लड़ाई झगड़ा भी कर रहा है तो भी हम उसके लिए परमेश्वर से प्रार्थना करें, हम उसे गाली मत दें। यही तो स्वर्गीय पिता की इच्छा है।
यदि हमारे घर में खाने पीने के लिए नहीं है, हमारे पास काम की कमी है, फिर भी हमें चर्च जाना है, तो कई बार हम चिंता में डूबे रहते हैं। नहीं, हमें अपने स्वर्गीय पिता की इच्छा पर चलना है। हमें प्रभु यीशु मसीह की संगति करना है, हमें कलीसिया की संगति करना है। अब कई लोग ऐसा सोचते हैं कि भाई मैं तो घर में प्रभु से प्रार्थना कर लेता हूँ, मैं तो घर में गीत गा लेता हूँ, मैं वचन पढ़ लेता हूँ, मुझे कलीसिया जाने की क्या आवश्यकता है, मुझे चर्च जाने की क्या आवश्यकता है, मुझे संगति करने की क्या आवश्यकता है। तो हम शायद होंठ से आदर करने वाले लोग हैं। देखिए, परमेश्वर चाहता है कि हम चर्च की संगति करें, हम कलीसिया की संगति करें। जैसा कि इब्रानियों दस अध्याय पच्चीस पद में परमेश्वर का वचन कहता है, और एक दूसरे के साथ इकट्ठा होना ना छोड़ें। यहाँ पर परमेश्वर का वचन कह रहा है इब्रानियों दस पच्चीस में कि हम एक दूसरे के साथ इकट्ठा होना ना छोड़ें। हम कभी भी अलग मत हों कलीसिया से, हम एक हों और इकट्ठे रहें और इकट्ठा होकर परमेश्वर की संगति करें, परमेश्वर की आराधना करें। जैसे कि कितनों की रीति पर है, पर एक दूसरे को समझाते रहें और ज्यों-ज्यों उस दिन को निकट आते देखो त्यों-त्यों और भी अधिक यह किया करो। यहाँ पर परमेश्वर का वचन कह रहा है कि जब जब तुम रविवार को पास आते देखो तब तब और भी इकट्ठा होने के बारे में, संगति करने के बारे में सोचा करो। इब्रानियों का हम बारह अध्याय चौदह पद में भी पढ़ते हैं तो यहाँ पर लिखा है, सबसे मेल मिलाप रखो और उस पवित्रता के खोजी हो जिसके बिना कोई प्रभु को कदापि न देखेगा। यहाँ पर भी परमेश्वर का वचन कह रहा है कि हम कलीसिया की संगति करें, हम कलीसिया जाएं और मेल मिलाप रखें और पवित्रता के खोजी हों जिसके बिना कोई प्रभु को कदापि न देखेगा। कलीसिया प्रभु यीशु मसीह के दुल्हन के समान है और हम कहें कि हमें कलीसिया जाना कोई ज़रूरी नहीं है, चर्च जाना कोई ज़रूरी नहीं है, तो परमेश्वर का वचन कहता है कि कलीसिया के बिना, प्रभु यीशु की संगति के बिना कोई भी प्रभु यीशु मसीह को कदापि न देखेगा। तो हम जैसा कहते हैं वैसा करें भी। जैसा हम कहते हैं कि हे पिता, जैसे तेरी इच्छा स्वर्ग में पूरी होती है वैसे इस पृथ्वी पर भी हो, तो बिल्कुल हम इस पृथ्वी पर रहकर परमेश्वर की इच्छा पर चलें। हम होंठ से आदर करने वाले लोग ना बने। फिर आगे में प्रभु यीशु कहता है, हमारे दिन भर की रोटी आज हमें दे। इसका अर्थ है आज हमारे पास जो कुछ है हम उस पर संतोष करें। हम अधिक दौलत, अधिक धन का लालच मत करें। हम संसार की ज़्यादा चीज़ों के पीछे मत भागें, क्योंकि जब हम ज़्यादा धन की अभिलाषा करते हैं तो हम कहीं ना कहीं परमेश्वर के मार्ग से भटक जाते हैं। बेशक ज़्यादा धनवान होना या ज़्यादा पैसे कमाना कोई भी गलत बात नहीं है, परंतु हम अपने आप को, अपने मन को परमेश्वर की संगति में, परमेश्वर पर और परमेश्वर के वचनों से संतुष्ट करें, न कि संसारिक दौलत से।
कई बार ऐसा होता है कि हम धनवान बनने के चक्कर में बहुत चिंता करते हैं और चिंता में इंसान का मन परमेश्वर की तरफ नहीं परंतु धन की तरफ होता है। तो हम परमेश्वर से प्रार्थना कर तो रहे होते हैं, लेकिन हमारा मन धन पर लगा होता है। इसलिए हम चिंता किसी बात की भी न करें। हम बेशक काम करें, लेकिन परमेश्वर को महत्व दें। प्रभु यीशु मसीह ने कहा है, तू अपनी सारी चिंता मुझ पर डाल दे, मुझे तेरा ध्यान है। जब प्रभु यीशु मसीह ने कह ही दिया है कि हम अपनी चिंताओं को परमेश्वर को सौंप दें, तो क्यों हम अपनी चिंता को स्वयं लेकर ढोते रहते हैं? चिंता में इंसान संपूर्ण मन से परमेश्वर की आराधना नहीं कर पाता। चिंता में इंसान संपूर्ण मन से परमेश्वर की संगति नहीं कर पाता। उनके जीवन से परमेश्वर को संपूर्ण महिमा नहीं मिल पाता। इसलिए प्रभु यीशु मसीह ने चिंता करने के लिए नहीं कहा है। और कौन सा हम चिंता करके अपनी आयु को बढ़ा सकते हैं? ऐसा नहीं है। इसलिए हम काम करें, हम अपनी जिम्मेदारियों को निभाएं, लेकिन चिंता मत करें। चिंताओं को परमेश्वर को सौंप दें और हमारे पास जो है हम उसी पर संतुष्ट रहें, हम उसी पर खुश रहें। फिर आगे में प्रभु यीशु मसीह ने अपने चेलों को सिखाया है, और जिस प्रकार हमने अपने अपराधियों को क्षमा किया है, वैसे ही तू भी हमारे अपराधों को क्षमा कर। तो हम कह तो देते हैं कि हे पिता, जैसे हमने अपने अपराधियों को क्षमा किया है, वैसे तू भी हमारे अपराधों को क्षमा कर। तो क्या वास्तविक में हमने अपने अपराधियों को क्षमा किया है? यदि हमने अपने अपराधियों को क्षमा किया है तो हम क्यों झगड़ा होते हैं? हम क्यों किसी से बदला लेने की सोचते हैं? देखिए, यदि आज इंसान एक दूसरे के अपराधों को क्षमा कर दे, एक दूसरे के पापों को ढांप दे, तो मैं कहता हूँ कि ये पृथ्वी स्वर्ग बन जाएगा। कितनी अद्भुत बात है कि परमेश्वर हमें अपराधों को क्षमा करने के लिए कहता है। परमेश्वर ने भी हमारी तमाम गलतियों को क्षमा किया है। परमेश्वर ने भी हमारे तमाम अपराधों को प्रभु यीशु मसीह के लहू से धो दिया है। तो हम क्यों दूसरे के प्रति कड़वाहट रखते हैं? हम भी सबको क्षमा कर दें। प्रभु यीशु मसीह तो इस पृथ्वी को स्वर्ग बनाना चाहता है। इसलिए तो प्रभु यीशु मसीह प्रेम का राज्य, जिसे हम स्वर्ग का राज्य भी कहते हैं, उसी को प्रभु यीशु मसीह इस पृथ्वी पर लेकर आया। तो हम बिल्कुल अपने स्वर्गीय पिता की इच्छा पर चलें। एक आयत में लिखा है, बैर से तो झगड़े उत्पन्न होते हैं, परंतु प्रेम से सब अपराध ढंप जाते हैं। कितनी अद्भुत बात है कि परमेश्वर ने हमें प्रेम के बारे में सिखाया है और हमारा परमेश्वर ही तो प्रेम है। गॉड is love, परमेश्वर प्रेम है। तो हमारा परमेश्वर जब प्रेम का परमेश्वर है तो हमारे जीवन से केवल प्रेम दिखना चाहिए। चाहे लोग हमें सताए या मारे या पीटे, कोई बात नहीं, हमें परमेश्वर के वचनों को फॉलो करना है। रोमियो बारह अध्याय बीस पद में परमेश्वर का वचन कहता है, यदि तेरा बैरी भूखा हो तो उसे खाना खिला, यदि प्यासा हो तो उसे पानी पिला। ये किस बात की ओर संकेत करता है? ये प्रेम की ओर संकेत करता है। जैसा प्रभु यीशु मसीह ने मार खाकर, दुख उठाकर, क्रूस पर चढ़कर इस संसार के लोगों से प्रेम किया, तो हम भी प्रभु यीशु मसीह की तरह इस संसार के लोगों से प्रेम करें, उनके जीवन को परमेश्वर में बचाने की सोचें, प्रभु यीशु मसीह में बचाने की सोचें। हम नफरत से किसी के जीवन को नहीं बदल सकते, परंतु हम प्रेम से बहुतों के जीवन को प्रभु यीशु मसीह में बदल सकते हैं। बुराई से ना हारो, परंतु भलाई से बुराई को जीत लो। अर्थात हम नफरत से ना हारें, परंतु हम प्रेम से नफरत को जीत लें। तो यहाँ पर जो वचन प्रभु ने सिखाया है वो हमारे लिए भी है और आपके लिए भी है। इसलिए हम प्रार्थना तो करते हैं तो हम रट्टू तोता ना बने। ये वचन क्या कह रहा है, हम इस वचन के बारे में समझें, और जब वचन को समझेंगे तो हमारा विश्वास और बढ़ेगा, क्योंकि वचन कहता है अतः विश्वास सुनने से और सुनना मसीह के वचन से होता है। फिर तेरह पद में प्रभु यीशु मसीह ने अपने चेलों को सिखाया है, और हमें परीक्षा में न ला, परंतु बुराई से बचा, क्योंकि राज्य और पराक्रम और महिमा सदा तेरे ही हैं। आमीन। हमें परमेश्वर से हमेशा यही प्रार्थना करना है कि पिता हमें परीक्षा में कभी ना ला, परंतु हर बुराई से बचा। तो हर बुराई से हमें बचना भी है। ऐसा नहीं कि हम प्रार्थना कर दिए कि पिता हमें परीक्षा में ना ला और हर बुराई से बचा। देखिए, परमेश्वर तो हमें बुराई से बचाना चाहता ही है, इसलिए तो प्रभु यीशु मसीह स्वर्ग को छोड़कर इस पृथ्वी पर हमें बचाने के लिए आया। अगर परमेश्वर हमें बुराई से नहीं बचाना चाहता तो प्रभु यीशु मसीह संसार में क्यों आता? वो हमें बुराई से तो बचाने ही के लिए आया है, तो हमें बचना भी है बुराई से। हम कहते हैं कि पिता हमें परीक्षा में ना ला और बुराई से बचा, लेकिन हम गालियाँ देते हैं, हम झगड़ा करते हैं, हम एक दूसरे की चारी चुगली करते हैं, एक दूसरे की बुराई करते हैं और परमेश्वर से कहते हैं कि पिता हमें हर बुराई से बचा। तो भाई हमें खुद भी तो बच के चलना है। परमेश्वर ने हमें बुद्धि दिया है, हमें समझ दिया है कि हम उसकी बातों को समझें, उसके वचनों को समझें, क्योंकि परमेश्वर का वचन ही हमारे पाँव के लिए दीपक और हमारे मार्ग के लिए उजियाला है। चौदह पद में प्रभु यीशु मसीह ने अपने चेलों को सिखाया है, इसलिए यदि तुम मनुष्य के अपराध क्षमा करोगे तो तुम्हारा स्वर्गीय पिता भी तुम्हें क्षमा करेगा, और यदि तुम मनुष्यों के अपराध क्षमा न करोगे तो तुम्हारा पिता भी तुम्हारे अपराध क्षमा न करेगा।
तो देखिए, हमने जब प्रभु यीशु मसीह को संपूर्ण मन से उद्धारकर्ता स्वीकार कर लिया है तो प्रभु यीशु मसीह ने अपने लहू के द्वारा हमें हर एक पापों से, हर एक अपराधों से पाक साफ कर दिया है। उसके बाद भी, अर्थात उद्धार के बाद भी न जाने हमारे जीवन में कई बार छोटी बड़ी गलतियां हो जाती है, तो भी परमेश्वर हमें प्रभु यीशु मसीह के नाम में क्षमा करता है। इसलिए जब परमेश्वर ने हमें उद्धार देने के बाद भी हमारी छोटी बड़ी गलतियों को प्रभु यीशु मसीह में क्षमा कर देता है, जब हम परमेश्वर से सच्चे हृदय से माफ़ी मांगते हैं पश्चाताप करके, तब तो हम भी अपने अपराधियों को क्षमा कर दें। हो सकता है वो माफ़ी भी ना मांगे तो भी हम उन्हें क्षमा कर दें। इसका अर्थ है कि हमारे हृदय में किसी के प्रति कोई द्वेष न रहे, किसी के प्रति कोई छल न रहे, किसी के प्रति कोई कपट न रहे। यही तो परमेश्वर चाहता है। धन्य है वे जिनके मन शुद्ध हैं, क्योंकि वही परमेश्वर को देखेंगे। तो इसलिए हम जब भी परमेश्वर से प्रार्थना करते हैं तो शुद्ध हृदय और शुद्ध मन से प्रार्थना करें। प्रार्थना का अर्थ सिर्फ कुछ आयतों को रट लेना नहीं है। प्रार्थना का अर्थ है कि हम परमेश्वर से अपने हालात के बारे में, अपने सुखों के बारे में, अपने दुखों के बारे में परमेश्वर से बातचीत करें। तो महान परमेश्वर इन वचनों के द्वारा आपको और आपके पूरे परिवार को प्रभु यीशु मसीह के नाम में आशीष प्रदान करें। आमीन।